मुंबर नैशनल पार्क के लाइन सफारी में वाच्मेंट पर हमला कर दिया यहाथ सा तब हुआ जब एक टूरिस्ट वैन लाइन सफारी से लोट रही थी लाइन सफारी का पीछा करते शेर सफारी के गेट तक आ गया और जैसे ही वाच्मेंट ने शेहर की तरफ आने वाला गेट खोला शेर ने वाच्मेंट पर हमला कर दिया और उसे खीच कर सफारी के अंदर ले गया और यह पांच घंटे तक चले इस ऑपरेशन के बाद वाच्मेंट को ढूर निकाला गया इस घटा में वाच्मन हरीश चंद्र किंबल की मौत हो गई दरसल सफारी से शहर की तरफ आने के लिए दो गेट हैं जब भी टूरिस सफारी से लोटते हैं तो पहले एक जंगल के अंदर का गेट खोला जाता है और फिर उसे बंद शहर की तरफ कुलने वाला गेट खोल दिया जाता है बताए जाता है कि वाच्मन हरीश एक साथ दो गेट खोल दिये थे और शेर ने उसे अपना सिकार बना लिए